हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज जो बात करने जा रहे हैं क्लास नाइन्थ के चैप्टर के बारे में बात करने जा रहे हैं। इकोनॉमिक्स का चैप्टर है Food Security in India. Previously एक बहुत बड़ा लेक्चर हमने देखा जिसमें बहुत सारी चीज़ों को हमने डिस्कस किया। क्या-क्या हमने डिस्कस किया उस चीज़ पे एक बार फोकस करते हैं। सबसे पहले तो हमने देखा कि Food Security India में कैसे है, उसका इंट्रोडक्शन हमने लिया। फिर Food Security होती क्या है उसको हमने देखा और इवन ये समझने की कोशिश करी कि कैसे accessibility, availability and affordability gives you the food security. ये सारी चीज़ें हम ऑलरेडी फर्स्ट लेक्चर में डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। काफ़ी बड़ा लेक्चर था वो। Food Security की ज़रूरत क्यों होती है हमें, तो उसके कुछ हमने पॉइंट्स देखे थे। जैसे पॉइंट नंबर वन से कि हमारी पॉपुलेशन लगातार बढ़ती जा रही है, हमारे यहाँ नेट सोइंग एरिया जो है वो घटता जा रहा है, हमारे यहाँ ब्लैक मार्केटिंग होती है, इसके अलावा हमारे यहाँ पे कल्टीवेशन के लिए जो ज़मीनें हैं वो कम होती जा रही है और साथ ही हमारे यहाँ पे करप्शन काफ़ी तेज़ी से अपने पैरों को फैला रहा है। फिर बची कुची कसर हमारा नेचर भी कई बार हमारे सामने क्रिएट कर देता है कि भैया डिजास्टर वगैरह हो जाता है और इसके कारण से हमारी जो हार्वेस्ट है वो तबाह हो जाती है और एक पर्टिकुलर कम्युनिटी कहीं ना कहीं इस चीज़ में थोड़ी सी पीछे रह जाती है कि उसको खाना वगैरह जो है या फूड वगैरह जो है अवेलेबल नहीं हो पाता। इसके बाद की अगर हम बात करें, ये Food Security जब भी ऐसी कोई नेचुरल डिजास्टर या कैलेमिटीज आती हैं तो हम कैसे Food Security प्रोवाइड करते हैं, इसके बारे में भी हमने प्रीवियस लेक्चर में काफ़ी डिटेल में डिस्कस किया था। साथ ही साथ अब हमने ये भी देखा कि उन लोगों के बारे में बात करें जिसको सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है सिक्योरिटी की, कौन से सिक्योरिटी की, Food Security की, कौन ज़्यादा इनसिक्योर्ड है। तो उसमें हमने देखा कि हमारे इंडिया के अंदर जो भी लोग ऐसे हैं जो एम्प्लॉयड नहीं हैं या जो भी ऐसे हैं जिनको मार्केट के अंदर काफ़ी ज़्यादा अप एंड डाउन का सामना करना पड़ता है, स्पेशली इन अर्बन एरियाज। जैसे यहाँ पे जो कैजुअल लेबर वर्कर्स होते हैं, या यहाँ तो हो गए पूरी तरीके से बेरोजगार, यहाँ पर हो गए कैजुअल लेबर जिनको कभी कभार जॉब मिलता है। कई बार ऐसा भी होता है जो इनकेपेबल हैं किसी भी तरीके से या कुछ ऐसी due to some kind of disease या आप कह सकते हो अनहेल्दी एनवायरनमेंट या अनहेल्दी उनके बॉडी स्ट्रक्चर के कारण जो जॉब नहीं गेन कर पाते हैं वो, और साथ ही साथ जो डिप्राइव्ड सेक्शन है उन लोगों के साथ में प्रॉब्लम आती है। या कई बार ऐसा होता है नेचर के आने के कारण, नेचर डिजास्टर, नेचुरल डिजास्टर्स के कारण से जो लोग अफेक्टेड होते हैं उन लोगों को इनसिक्योरिटीज़ का सामना करना पड़ जाता है। और ये सारे आ, कई बार खाना भी मिलता है लेकिन वो न्यूट्रिशियस नहीं होता, उस चीज़ के लिए भी हमने बात की। फिर इसके अंदर मैंने आपको बताया था कौन-कौन से स्टेट्स, जिसमें सबसे पहले बिहार, यूपी, यूपी का कुछ हिस्सा है actually, Jharkhand, Orissa and West Bengal, Chhattisgarh, these were the parts जहां इस तरह की चीज़ हमें देखने को मिलती है। फिर हमारे इसमें ही इन फूड इनसिक्योरिटी के अंदर ही हमने हंगर को जोड़ा था। हमने दो टाइप की हंगर देखी थी, सीजनल एंड क्रॉनिक हंगर। इसके बाद में हमने देखा था कि हमारे यहाँ पर सेल्फ सफिशिएंसी का जो एम हमने रखा कि भैया अब तो हम खुद से ही प्रोड्यूस करेंगे जितना हमें प्रोड्यूस करना है और हम किसी पे डिपेंडेंट नहीं रहेंगे, हम इंपोर्ट नहीं करेंगे फूड ग्रेन्स को। इसके लिए हमने ग्रीन रेवोल्यूशन को क्या किया, एक्सेप्ट किया, अडॉप्ट किया। ग्रीन रेवोल्यूशन के क्या क्या कंसेप्ट थे उन सभी को हमने देखा कि इसके इंपैक्ट क्या पड़े, इन सभी इंपैक्ट्स को हमने वन बाय वन डिस्कस किया था लास्ट लेक्चर में। Now we will proceed to the next thing. Before that एक ग्राफ भी हमने डिस्कस किया था, वो भी आप जानते होंगे, नहीं किया था क्या? चलो कर लेते हैं। अब नहीं किया था तो आज यहीं से शुरू करते हैं, कई बार भूल जाते हैं ना भाई पढ़ाते पढ़ाते। देखो भाई, हमारे यहाँ Food Security in India की बात करें हम तो Food Security जब हमें सेल्फ सफिशिएंट बनना है तो सेल्फ सफिशिएंट बनने के लिए हमें क्या क्या चीजें फॉलो करनी पड़ेगी उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो यहां पर देखिए मैंने लिखा कि इंडिया सेल्फ सफिशिएंट अचानक से तो बन नहीं पाएगा। सेल्फ सफिशिएंट बना हमने, चलो ठीक है, ग्रीन रेवोल्यूशन के बाद में वीट्स हो गए, राइस हो गए, इन चीजों के लिए तो हम पूरे तरीके से अब सेल्फ डिपेंडेंट है, हमें इंपोर्ट करने की जरूरत नहीं पड़ती, इवन हम तो एक्सपोर्ट करते हैं। बट इसके साथ साथ पूरी कंट्री के अंदर हम जो क्रॉप ग्रो कर रहे हैं उसके साथ साथ और क्या चीजें हैं कि availability of food grains at the country level has further been ensured with the careful design of food security system. The system has been two components. यहां पर इन्होंने कहा कि Food Security सभी को मिले, ठीक है, अच्छी बात है, होना भी चाहिए और हो भी रहा है। इसको और सही लेवल पे जाकर के इवन कोई भी व्यक्ति भूखा ना रहे। अभी ये प्रॉब्लम है कि हम सेल्फ सफिशिएंट तो हो गए बट Food Security सबके लिए नहीं है। बात समझें, यू आर सेल्फ सफिशिएंट, आपके पास में नॉलेज का सोर्स है, but having the knowledge is up to you, you know. आपके पास में नॉलेज का सोर्स है कि बहुत सारे गरीब बच्चे हैं जो, अ, सरकारी स्कूलों में जाके मुफ्त में शिक्षा ले सकते हैं, बट डिपेंड ये करता है ना कि उनके पास में रास्ता हो, उनको पता हो कि सरकारी स्कूल में जाना है, पहले तो चाह हो उनके अंदर कि उनको शिक्षा लेनी है, यू नो। सो आप सेल्फ सफिशिएंट बन चुके हैं फूड ग्रेन्स के मामले में, specially wheat and rice. But what if अगर अभी भी कोई ऐसा है जो आपको खाना नहीं मिल पा रहा है जिस व्यक्ति को, तो उसके लिए क्या किया जाए? तो पूरे तरीके से इन सभी चीजों को अगर आपको सामने लेकर आना है, खत्म करना है, इनसिक्योरिटी अगर खत्म करनी है, then you need to do two things. First thing, buffer stock and the PDS system, PDS, okay. तो these two things are there जिसके थ्रू आप इनसिक्योरिटी को खत्म कर सकते हैं। अब ये दोनों क्या होते हैं इंडिविजुअल, इसके बारे में अभी हम पढ़ेंगे, but before that you need to, uh, have the glance over this graph. यहां पर बताया, इसमें एक बहुत ही सिंपल सी चीज बताई है कि हमारे यहाँ पे प्रोडक्शन जो हुआ फूड ग्रेन्स का वो कितना कितना हुआ। इफ यू कैन सी, अगर मैं यहाँ पे ये वाला जो है टन्स में है, ठीक है, मिलियन टन्स में है ये वाला, और इसके अंदर हमने कितना अचीव किया, हमने यहाँ पर दस-दस साल के बारे में देखा। देखो एक बार यहाँ पे 80 मिलियन टन है और यहां पर अगर मैं कंपेयर करूं तो 275.68 मिलियन टन है 2016-17 के बारे में बात करें। अगर मैं इसके और बाद में चला जाऊंगा ना तो ये ग्राफ और ऊपर चला जाएगा। इसका मतलब है यू कैन एक्चुअली यहां पर आपको थोड़ा सा अगर मैं फोकस करके दिखाऊं तो जस्ट अ सेकेंड, एक बार एक ग्राफ देखना प्लीज। ये जो ग्राफ है ना, ये अपवर्ड्स है, ऊपर की तरफ जा रहा है। हालांकि मेरे को ऐसे बनाना चाहिए, मैथ्स वाले जो ऐसे बनाते हैं ना, ऐसे बनाते हैं ना मैथ्स वाले, अब भाई एसएसटी के आदमी है, कैसे समझेंगे। तो ये ग्राफ अगर ओवरऑल आप देखोगे तो ड्यू टू सम रीजंस हो सकता है यहाँ पे कम ज्यादा हुआ हो, बट ये ग्राफ हमेशा अपवर्ड्स रहा है। So that we can imagine that how much the hard work, how much such kind of system, how much such kind of, uh, plannings we have done, जिसके कारण से हमने ये टारगेट अचीव किया। It's 276 approximately 276 million ton production of grains, food grains, जिसमें वीट आ गया, जिसमें राइस आ गया, या और भी जो दूसरे होते हैं। इतना प्रोडक्शन कैसे हो गया अचानक से और इतना ह्यूज गैप हमने कैसे इसको अचीव किया, उसके पीछे बहुत सारे रीजंस हैं। उन सभी रीजंस को देखेंगे, बट सबसे पहले हम दो कंपोनेंट्स के बारे में बात करेंगे, एक बफर स्टॉक के बारे में बात करेंगे और एक पीडीएस के बारे में बात करेंगे। क्या है, सबसे पहले अपनी ग्लिम्स डालना है, सबसे पहले अपने को थोड़ा सा समझना है अबाउट बफर स्टॉक। होता क्या है, बहुत ही सिंपल है। अच्छी आपके पास में हार्वेस्ट हुई है, मैं बात कर रहा हूं सरकार के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। आपके पास में हार्वेस्ट बहुत अच्छी हुई, गुड। उस अच्छी हार्वेस्ट को आप क्या करो, पूरे तरीके से खत्म ना करो, उसको आप स्टॉक करके रखो। जो भी आपने सरप्लस ग्रेन्स गेन किया है उसको आप अपने पास में स्टॉक करो, ठीक है। अब ये जो स्टॉक आप कर रहे हो, that stock, how you will actually use that stock, कि ये बफर स्टॉक एक ऐसा स्टॉक होगा फूड ग्रेन्स का जिसमें मेनली वीट एंड राइस जो हमारे यहाँ पे स्टेपल डाइट्स में काउंट किए जाते हैं, उसको आप गवर्नमेंट के एफसीआई डिपार्टमेंट के थ्रू स्टॉक करेंगे, मतलब अपने पास में रखेंगे। ये जो एफसीआई है ये वीट एंड राइस को परचेज करता है किससे, वीट एंड राइस को ये परचेज करता है किससे भैया, किसानों से। किसानों से परचेज करने के बाद में ये इन्हें स्टॉक कर लेता है और उन स्टेट में पहुंचाता है जहां पे फूड इनसिक्योरिटी वो गवर्नमेंट एक्चुअली महसूस करती है। बहुत ही सिंपल सा कंसेप्ट है, ज्यादा आपको कंफ्यूजन इसमें होना नहीं चाहिए। बात समझें, buffer stock a kind of process in which the department of food या food corporation of India actually thinks और stock the food grains, specially wheat and rice, just to deal with future challenges. Future challenges को फेस करने के लिए जो हमारा एफसीआई है, जो हमारे इंडियन गवर्नमेंट का डिपार्टमेंट है, वो जो भी प्रोड्यूस हुआ स्टॉक है उसको क्या कर लेता है अपने पास में, जो भी स्टॉक मतलब जो भी फूड ग्रेन्स हैं, जो भी प्रोडक्शन हुआ है फूड ग्रेन्स का, उसको अपने पास में रिजर्व रख लेता है फॉर डीलिंग द चैलेंजेस जो भी हो सकता है हम अगले कुछ सालों में देखेंगे, ठीक है।
एक और चीज़, कई स्टेट ऐसे हैं जहाँ पे फूड प्रोडक्शन या फूड ग्रेन प्रोडक्शन काफ़ी अच्छे पीक पर होता है, लेवल पे होता है, but some states are there जहाँ पे उनको हर बार नेचुरल डिजास्टर कैलमिटीज़ को फेस करना पड़ता है, या फिर कोई भी जो कई बार हो सकता है लेस प्रोडक्शन हो, कंज्यूमर्स ज़्यादा हो, तो उन जगह पर उन स्टेट्स तक एक्चुअली ये सरप्लस प्रोडक्ट पहुंचाया जाए। ठीक है, एफसीआई में हमेशा जो वीट है और जो राइस है, जैसे मैंने आपको कहा, उसके अंदर तुरंत ही उन सभी की जो डिमांड्स है, जो कंजप्शन है, उसका एक सही मूल्य पर, सही दाम पर, फेयर प्राइजेस में उन लोगों, सभी लोगों को ये दोनों चीज़ें पहुंचाई जाती है। देखो, हमारा खाना बिना चपाती के, नॉर्थ इंडिया वालों का बिना चपाती के, जो कि आपके गेहूं से बनी हो, उसके बिना नहीं पूरी होती। ठीक है, अगर आपके इंडिया को टू लेवल्स में, टू पार्ट्स में डिवाइड कर दें तो नॉर्थ इंडिया वाले कभी भी अपना खाना बिना चपाती के नहीं मानते पूरा। हो सकता है कभी कभार आपको हल्का फुल्का खाना हो तो वो अलग बात है, बट जो मेन हमारा डाइट होता है, जो हमारा मेन जो आपका चाहे डिनर कह लो, सफ़र कह दो, या फिर आपका मेन कोर्स जो होता है, उसमें आपको चपाती तो मिलती मिलती है। ठीक है, और जो साउथ इंडिया वाले हैं ना, उसके अंदर उनको चावल चाहिए होता है। तो ये दो चीज़ें, ये क्या करता है एफसीआई हमेशा फोकस करता है कि हार्वेस्ट होने के बाद तुरंत जिस भी जगह पर, जिस भी स्टेट में इस तरह का इन दोनों फूड ग्रेन्स का अवेलेबिलिटी अगर कम है तो इट मस्ट बी, ये दोनों चीजें at that must be over the fair price shops they can supply और they should supply so that the people, the consumers can get at a right price, उनके पास में कमी ना हो इस तरह की चीज़ों की। इसके पीछे का मेन पर्पस क्या है, यही है कि आप एक सही प्राइस में ये जो हमारी स्टेपल डाइट है, that staple diet must be everyone approachable for everyone, okay. और ये जो प्राइस की स्टेबिलिटी है ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, so that the people from the both from the both categories, like जो वीट को पसंद करते हैं, जो राइस को पसंद करते हैं, उन तक उनका फूड ग्रेन पहुंच जाए। बनाने वाला, उगाने वाले का जो भी मतलब उगा रहा है जो, उसके पास भी रोजगार हो और जो खा रहा है उसको भी वो चीज़ मिले। ठीक है, अगर उससे कोई खरीदने वाला ही नहीं है, सोचो वीट ग्रो आपने कर दिया बट वीट को कोई खरीदने वाला ही नहीं है, तो वीट उगाने वाला अगले साल वीट उगाएगा क्या? नहीं उगाएगा। ऐसे में सरकार उनसे सही दामों पे खरीदती है और बहुत ही कम दामों पर कंज्यूमर तक पहुंचाने की कोशिश करती है। ठीक है, ये चीज़ है। I am not talking about PDS, you know, this is the different concept. ये आम जनता के लिए है, जबकि पीडीएस का कंसेप्ट थोड़ा सा अलग होता है। इसके और उसकी रेट में बहुत अंतर होगा। फेयर प्राइस शॉप और जो पीडीएस सिस्टम के अंदर प्राइसेस होती हैं उसमें रात दिन का अंतर होता है, ये भी तुम दिमाग में रखना। और ये जो प्राइसेस होती है इसकी फ्लक्चुएशन ज़्यादा नहीं होता। वही बात ऐसे समझो, आप नॉर्मल आटा खरीदेंगे किसी ब्रांड का, पर्टिकुलरली आईटीसी ब्रांड का ले लीजिए, आशीर्वाद आटा ले लीजिए, उसकी और रे, उसकी रेट में और इस रेट में बहुत अंतर होगा। बट अगर मैं इस रेट को और पीडीएस सिस्टम की रेट को कंपेयर करूंगा तो इसमें भी बहुत अंतर है। गॉट इट? सो ये चीज़ यहां पर हमें देखने को मिलती है।
नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात करते हैं। देखो यहाँ पर लिखा हुआ है कि इसमें क्या-क्या चीजें होती हैं। If there is a bumper crop, अगर आपकी हार्वेस्ट बहुत अच्छी हुई है तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, तो उसके लिए भी गवर्नमेंट यही काम करेगी कि थोड़ा सा बैलेंस बना दे। देखो मैंने आपको कहा कि क्रॉप बहुत अच्छी हुई है आपकी, तो गवर्नमेंट पहले ही बोल देगी कि भैया हम इस रेट पे लेंगे, ठीक है। इससे कम से कम किसान अश्योर हो जाएगा कि भैया इतना ज़्यादा वीट है हर जगह पर, वीट है तो सरकार हमारे वीट की तो वैल्यू नहीं रहेगी। तो सरकार इस चीज़ को अश्योर कर देती कि भैया तुम्हारी हार्वेस्ट अगर अच्छी हुई है ना तो भी तुम्हें डरने की जरूरत नहीं है, तुम्हें दाम पहले मिल जाएगा, ठीक है। अपन मिनिमम सपोर्टिंग प्राइस आपने सुना होगा एक टर्म एमएसपी, एमएसपी यही काम करता है कि एमएसपी के थ्रू अश्योर किया जाता है फार्मर्स को कि जो भी आपने प्रोड्यूस किया है भैया तुम्हें उसका सही दाम मिलेगा, चाहे कितना ही कंपटीशन हो रहा हो बाजार में, इतना तो मिनिमम मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। तो इससे भी आप अश्योर हो जाते हो। अगर क्रॉप ज्यादा है, बम्पर अगर स्टॉक आप मतलब बम्पर अगर प्रोडक्शन हुआ है तो, दूसरी चीज कम प्रोडक्शन हुआ है तो, कम प्रोडक्शन हुआ है तो किसान अपने दामों को बढ़ाने की कोशिश करेगा। बात समझना मेरी, कम प्रोडक्शन है, एक ही किसान के पास में बहुत ज्यादा स्टॉक है, बहुत ज्यादा प्रोडक्शन है, फूड ग्रेन्स है, तो वो तो मन मर्जी पे बेच सकता है ना। अब ऐसा नहीं होता। पीडीएस सिस्टम के अंदर, सॉरी, ये जो बफर स्टॉक कर रखा था गवर्नमेंट ने पहले, उसको वो मार्केट में लेकर आ जाएगी, तो ऑटोमेटिकली जो कमी आपको लग रही थी बाजार में वापस से अब वो कमी पूरी हो जाएगी। तो किसान जिसने कुछ प्रोडक्शन किया था अब उसके सामने कंपटीशन वापस आ जाएगा, तो ही और शी, मतलब पर्टिकुलरली ही होगा मैक्सिमम, तो, तो he can not raise his prices, तो उसको कहीं ना कहीं कंपटीशन में बने रहने के लिए प्राइजेस को अपने स्टेबल रखना पड़ेगा, क्योंकि सरकार बहुत ही नॉमिनल रेट्स में बेचेगी तो उसको भी लगभग उसके आसपास ही रहना पड़ेगा। तो ऐसे में क्या होता है, पीडीएस, ये जो बफर स्टॉक है, सॉरी, ये क्या करता है, बैलेंस मेंटेन करने की कोशिश करता है, and that is really important, ठीक है। इससे क्या होगा, सभी लोगों के पास में सही रेट पे ये सारी चीजें पहुंच पाएगी, and that is really important. Hopefully ये चीज समझ में आ गई होगी। तो इससे क्या होता है, बफर स्टॉक से ही प्रोडक्शन हम कर सकते हैं, दोनों ही, प्रोड्यूसर का भी और कंज्यूमर का भी। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आ जाइए नेक्स्ट पॉइंट पे, होपफुली इसमें आपको दिक्कत नहीं है। इसको आगे देखते हैं। अब, अब समझने की कोशिश करें। सेकंड पॉइंट, बफर स्टॉक तो तुमने समझ लिया, नाउ व्हाट अबाउट पीडीएस? ये तो भैया मतलब कतई जहर चीज है। क्यों? क्योंकि इसके थ्रू जो आम जनता है उसको एटलीस्ट किसी के लिए मोहताज नहीं होना पड़ता। भैया तुम चालीस रुपए किलो अगर आटा देंगे, पचास रुपए किलो भी है कई जगह पे, तो, तो वो आम इंसान के अप्रोच से काफी बाहर है। तो पीडीएस सिस्टम कहीं ना कहीं उन लोगों के लिए जरूर बहुत फायदेमंद है जिन लोगों के पास में इस तरह की अपॉर्चुनिटी या इस तरह की, आ, मतलब आप एक्सेसिबिलिटी कह दो इसको, अवेलेबिलिटी कह दो, तो कि वो नहीं खरीद पाते हैं। तो फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया क्या करता है, जो भी आपने फूड को या फिर फूड ग्रेन्स को आपने स्टोर किया, उसको आप क्या करो, जो पुअरेस्ट कम्युनिटी है, पुअरेस्ट सेक्शन है, उसको बहुत ही नॉमिनल रेट में प्रोवाइड करो, so that they also will be able to, uh, have the food grains, so that the food insecurity they should not feel, उसको ऐसा फील ना करना पड़े। If you are rationing that, rationing means आप उसको नॉमिनल रेट्स पे दे रहे हो, लाइक दो रुपए किलो, तीन रुपए किलो वीट दे रहे हो, राइस दे रहे हो, सो हर कोई इसको क्या कर सकता है, उन, सक्षम है, वो खरीद सकते हैं, ठीक है। सो राशनिंग शॉप्स पर आप उसको रेगुलरेट कर रहे हो and poor section having the benefits of it, so that would be considered as, that kind of system consider as public distribution system. यहां पे पीडीएस इसको कहा जाता है। राशनिंग शॉप्स इसके अंदर बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। सारी लोकेलिटीज में आप सभी को पता होगा राशन कार्ड बनता है हम सभी का। उन राशन कार्ड, चाहे वो टाउन्स हो, चाहे सिटीज हो, चाहे विलेजेस हो, उन राशन कार्ड्स के थ्रू आपको राशनिंग की जाती है। लगभग there are about 5.5 lakh ration shops over the country, you can see, आप लगभग 5.5 लाख राशनिंग शॉप्स को देख सकते हैं। इनको फेयर प्राइस शॉप्स भी कहा जाता है। आप याद रखें, राशनिंग शॉप्स स्पेशली बनी हुई इसलिए होती हैं कि जो भी इंपॉर्टेंट फूड ग्रेन्स हैं, केरोसिन ऑयल है, कुकिंग ऑयल है, या फिर शुगर या फिर टी इसमें देखने को मिलता है, टी लीव्स भी, इन सभी को एक नॉमिनल रेट्स पे, एक बियरेबल रेट्स पर ये कन-, मतलब लोगों तक कन्वे करते हैं, so that people can actually have that, और वो फूड सिक्योर तो हो ही जाए। इसमें जो फूड आइटम्स होते हैं, हालांकि बहुत सारी जगह पर तो और भी बहुत सारी चीज़ें बेची जाती है, मतलब बेची क्या, लोगों तक की दी जाती है, लेकिन इसमें भी मुनाफाखोरी बहुत है, ब्लैक मार्केटिंग बहुत है। ग्राउंड लेवल पर देखने पर आम जो इंसान है उसका आधार कार्ड बनाने के लिए भी बहुत मुश्किलात हैं, तो जिनको एक्चुअल में बेनिफिट मिलना चाहिए उनको नहीं मिलता। प्रैक्टिकल एग्जांपल बताता हूँ, यहाँ पे दो तीन रुपए किलो के अंदर, अ, चावल भी मिल जाते हैं और, और लगभग वीट भी मिल जाता है। तो ये जो चक्की वाले होते हैं ना, जो आटा आपको गेहूं पीस करके आटा बना करके देते हैं, तो इन राशनिंग शॉप से दो तीन रुपए किलो के हिसाब से उस आदमी के साथ में डील करके गेहूं लेकर आ जाते हैं, और जो भी अच्छा गेहूं होता है उसके साथ में इसको मिक्स कर देते हैं थोड़ा बहुत, और उसमें फिर जो अच्छा आटा होता है वो उसको अलग बेचते हैं। बहुत बहुत हमारे यहाँ पर दिक्कतें हैं इस तरह की। जब तक आम इंसान कहीं ना कहीं गवर्नमेंट को सपोर्ट नहीं करेगा तो government can not do good things, अच्छी चीज़ें नहीं कर सकती। हमारे यहाँ पर अगर हमने अपने पर्सनल प्रॉफिट को एक बार इग्नोर करते हुए हमने सोसाइटी के प्रॉफिट को देखा, तभी हमारा जो देश है, समाज है, वो बेनिफिट ले पाएगा सच पॉलिसीज। ये पॉलिसीज बहुत अच्छी है, ठीक है, बट देखो क्या होता है। ये जो आइटम्स हैं इनको लोगों तक बेचा जाता है बहुत ही, अ, कम मार्जिन पे। कोई भी फैमिली मेम्बर जिसके पास में राशनिंग कार्ड होता है तो इन शॉप से वो रेगुलर मंथ में, हर मंथ में इन, अ, शॉप से वो परचेज कर सकते हैं। कीप इन माइंड, काम तो अच्छा है बट हर जगह पर नहीं होता। राशनिंग शॉप्स यहाँ लिखा है पर मंथ के हिसाब से। राशनिंग शॉप्स कब खुलती है कब नहीं, इसका भी कोई शेड्यूल तय नहीं होता, क्योंकि प्रॉब्लम क्या है, आपने दुकान बना दी लेकिन दुकान को एक तरीके से ऑब्जर्व करने के लिए, उसके काम को ऑब्जर्व करने के लिए you haven't made any body, आपने कोई बॉडी नहीं बनाई, so that they will misuse their rights, it happens. Okay, see the next thing जहां पर बताया गया, देखो। Okay, so the next thing, हमारे यहाँ पे राशनिंग की हिस्ट्री क्या रही, तो बहुत लंबा चौड़ा यहाँ पे टॉपिक है, उसको देखो बहुत ही सिंपल तरीके से समझा देता हूँ। हमारे यहाँ पर हमने बहुत सारी ऐसे नेचुरल डिजास्टर देखे जिसके अंदर हमें इस तरह की चीज़ें देखने को मिली, तो उसी से शुरुआत हुई राशनिंग की। इस टाइम पे बहुत बड़ा हमारे यहाँ पे डिजास्टर हुआ था बंगाल के अंदर, वहाँ पर ये राशनिंग सिस्टम लेकर आया गया। फिर यहाँ पर 1960 के बाद से ग्रीन रेवोल्यूशन ने हमारे यहाँ कदम रख दिया था। उसके बाद में हमारे यहाँ जो सर्वे करने वाले डिपार्टमेंट्स थे उन्होंने पता लगाया कि भैया फूड इनसिक्योरिटी तो हर जगह पर है, तो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को इस टाइम पर, अ, इंट्रोड्यूस किया गया and that has given a chance कि ठीक है आप सभी लोगों तक ये फूड ग्रेन्स पहुंचा सकते हैं। हमारे यहाँ पर कई सारी सर्विसेज भी, जैसे इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विसेज, इनके थ्रू भी हमने अलग-अलग जगह पर एक्सपेरिमेंटल, अ, थिंग्स को अडॉप्ट किया सो that कि किसको कितना फूड ग्रेन्स दिया जाना चाहिए, कितना इनको न्यूट्रिशियस फूड दिया जाना चाहिए, तो अलग-अलग स्कीम्स भी इंट्रोड्यूस्ड। यहाँ पे फूड फॉर वर्क प्रोग्राम भी चलाया गया इस टाइम ड्यूरेशन में। इनसे NTSE के एग्जामिनेशन में याद रखिएगा क्या पूछा जा सकता है, इनका टाइम ड्यूरेशन, इनके टाइम ड्यूरेशन के साथ ही आपसे पूछा जा सकता है इनका फुल फॉर्म, तो प्लीज इन सब चीजों को आप याद रखें, ठीक है। नेशनल सर्व-, सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, याद रखें। कई जगह पर ऑफिस भी मिल जाएगा तो वो उसमें मैटर नहीं है ज़्यादा आप करेगा, ठीक है। तो ये चीज़ समझ में आ गई होगी। प्रेजेंट टाइम के अंदर हमारे यहाँ पर several political elevations are there, कुछ ऐसे प्रोग्राम चलाए जाते हैं जो कि पॉवर्टी को रिमूव करने के लिए चलाए जाते हैं। उसमें गरीबी देखो कब आती है, जब आपके पास में या तो एजुकेशन नहीं है, अच्छी हेल्थ नहीं है, और अच्छी हेल्थ और एजुकेशन कब नहीं आएगी, जब आपके पास खाने के लिए नहीं होगा, तो यू विल फोकस और you will work for that. Okay, so आप पहले ही खाना अगर न्यूट्रिशियस फूड दे दोगे तो गरीबी नहीं आएगी ना। सो, इस तरह से ही कंसेप्ट काम कर रहा होता है एंड होपफुली आपको इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप देखो इसको आगे हम पढ़ें तो पीडीएस सिस्टम के ये सारे कंसेप्ट हैं। आप बिल्कुल बिलीव करें इस चीज में कि आपके NTSE जैसे एग्जामिनेशन में इस चैप्टर से ये जो फुल, फुल फॉर्म वाले हैं या फिर ये जो डेट्स वाले हैं, ये क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। नाउ रिक्वेस्ट कि आप इस पे थोड़ा सा ध्यान दें कि कौन-कौन से ऐसे स्टेट्स हैं जहां पे पीडीएस सिस्टम बहुत ही एक इफेक्टिवली काम कर रहा है। तो अगर मैं यहाँ पर आपको बताऊं तो शुरुआत करते हैं, सबसे ऊपर ही ऊपर आपको यहाँ देखने को मिलेगा लगभग नॉर्थ इंडिया, और जहाँ पर कई सारे, अ, माइंस वगैरह हैं, वो जले, वो वाले जो स्टेट है, मतलब अगर मैं बात करूं ईस्टर्न साइड वाले, तो वहाँ पर उन स्टेट्स के अंदर थोड़ा सा ये प्रॉब्लम देखने को मिलता है। सो, पहले तो क्या किया गया, मेजर किया गया, कमेटी बनाई गई और उन्होंने क्या किया, बहुत सारी लोकेशंस को लोकेट किया। यहाँ पर आप ये कह सकते हो कि इन द ईयर 1992 Revamped public distribution system introduced हुआ। इसमें लगभग 1700 ब्लॉक्स को कंट्री के अंदर एक तरीके से हाईलाइटेड किया, जहां पर हमें जरूरत था कि आप पीडीएस सिस्टम को पहुंचाओ जल्दी से जल्दी बैकवर्ड एरियाज में। इसके साथ साथ ही हमने टीपी, टीपीडीएस, अब टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, वही पीडीएस सिस्टम है, इसको इंट्रोड्यूस किया गया कि आप जो भी पुअर एरियाज हैं उसको टारगेट करो और वहां पर इन सब चीजों को पहुंचाओ। इसके लिए गवर्नमेंट ने स्कीम चलाई, कई स्कीम्स यहां सामने आई, जिसमें सबसे पहले आया डबल ए वाई जो अंत्योदय योजना है, इसके साथ साथ अन्नपूर्णा स्कीम है या अन्नपूर्णा योजना है, ये दो सामने आई और इन दोनों ने क-, काफी हद तक उन एरियाज में जहां पे पुअर और पुअरेस्ट जो एरियाज थे उनके अंदर लोगों तक फूड ग्रेन्स पहुंचाने का जो जिम्मा था, जो टास्क था, उसको कंप्लीट किया। ठीक है, मेरे हिसाब से यहां तक तुम्हें तकलीफ होनी नहीं चाहिए, अगर है तो बता दीजिए, ठीक है, नहीं होनी चाहिए। चलो आगे देखो, एक ये आपके सामने ओवरऑल एक हमने टेबल देखी है। इस टेबल के अंदर हमने यहाँ पे तीनों स्कीम्स को लिख लिया। नॉर्मल पीडीएस है, फिर आपके पास में आरपीडीएस, टीपीडीएस, डबल ए वाई और एपीएस, इन सब की फुल फॉर्म तुमने अभी ऊपर देखी। इनके अंदर क्या-क्या हुआ, कौन से ईयर में इंट्रोड्यूस हुआ, पूरा ओवरऑल ये सारी चीजें यहां पर दे रखा है। क्या-क्या वॉल्यूम है, वॉल्यूम का मतलब किया क्या जाता है, क्या टारगेटेड है, प्राइजेस क्या रहते हैं, उन सभी को यहां पर you can, you can actually see. ठीक है, देखो अब यहां पे नेक्स्ट के बारे में बात करें तो national food for work programme, ये भी जैसे मैंने अभी आपको बताया था, यहां पर हमारे इंडिया में होता क्या है, जैसे अभी जस्ट मैंने हाईलाइट की इस चीज को कि जो आम जनता है ना, जो गरीब, अ, पुअरेस्ट कंडीशंस में रहने वाली कम्युनिटी है या पुअर वाली जो कम्युनिटी है, they are actually not having the right education and good health just because of they are not able to have the nutritious food. And nutritious food नहीं है या फूड ही नहीं है तो अल्टीमेटली क्या होता है, वो लोग काम पे निकल जाते हैं। And the very young age, उनको बहुत ही छोटी एज के अंदर काम पे जाना होता है, एंड इसके कारण से ना तो उनकी अच्छी एजुकेशन होती है, अच्छी एजुकेशन नहीं होती, उनको जॉब अपॉर्चुनिटीज़ अच्छी नहीं होती, एंड अल्टीमेटली वो, अ, बीमारियों में उलझ जाते हैं और ये जो बीमारियां हैं उनको आगे नहीं बढ़ने देती। तो ऐसे में इस प्रोग्राम के अंदर लोगों को एक्चुअली वर्क प्रोवाइड किया जाता है इस, अ, और उसके साथ में जो फूड की अवेलेबिलिटी है वो भी उनको दी जाती है। So these people could actually achieve their, their target और जो भी न्यूट्रिशियस फूड है वो उनको मिल जाए, and ultimately they can sort such things जो भी उनके सामने बैरियर बन रही है। इस स्कीम को लॉन्च किया गया था नवंबर में, और ये नवंबर 2004, फोर्टीन्थ ऑफ नवंबर, आप जानते हो फोर्टीन्थ ऑफ नवंबर को कौन सा डे है। आई ट्राई, आप प्लीज ट्राई नहीं, आई रिक्वेस्ट यू कि प्लीज कमेंट बॉक्स में बताओ कि 14 नवंबर को हम क्या सेलिब्रेट करते हैं, तुम्हें तो पता होना चाहिए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है तुम्हारे लिए। तो 150 मोस्ट बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट्स को एक तरीके से हाईलाइट किया गया और वहां पर उन लोगों के लिए एम्प्लॉयमेंट की स्कीम्स के साथ में ये चीज भी ऐड ऑन कर दी गई कि आप उन सभी के पास में जाकर के एटलीस्ट ये चीज मेजर करें 150 डिस्ट्रिक्ट्स में दैट मिनिमम वेजेस तो उन लोगों को मिले जो कि पुअर कंडीशन में रह रहे हैं। ठीक है, क्यों ऐसा? आप बात समझें कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको जॉब ही नहीं मिल रही है, एटलीस्ट जो मिनिमम वेजेस उनको मिलनी चाहिए वो भी नहीं मिल रही है। जब मिनिमम वेजेस नहीं मिल पाएगी तो आपको पता है कि वो खाना कहाँ से अचीव कर पाएंगे, खाना नहीं मिलेगा, न्यूट्रिशियस फूड नहीं मिलेगा तो क्या होगा। सो, यहाँ पर कोशिश की गई कि 100% इंप्लीमेंटेशन हो इसका, इस स्कीम का, फूड ग्रेन्स इनको प्रोवाइड किया जाए free of cost. Such states, such districts were having the free food grains by central government. यहां पर जो कलेक्टर थे, नोडल ऑफिसर थे, फिर डिस्ट्रिक्ट लेवल पर काम करते थे, इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी प्लानिंग करें, इंप्लीमेंटेशन करें, कोऑर्डिनेट करें, मॉनिटरिंग करें, सुपरविजन करें कि ये चीज जो फ्री ऑफ कॉस्ट इनको फूड ग्रेन्स मिल रहे हैं और मिनिमम वेजेस इनको दी जा रही है, क्या इन तक पहुंच भी पा रही है कि नहीं। लगभग डेटा है 2004-5 के अंदर 2020 करोड़, 2020 करोड़ हैव बीन अलोकेटेड, मतलब इतना करोड़ इनको दिया गया था। फिर इसमें 20 लाख टन फूड ग्रेन्स को भी ऐड किया गया था। इतना तो पैसा, इतना फूड ग्रेन इन लोगों को प्रोवाइड किया गया so that they could achieve their targets in a good health, particularly good health और एजुकेशन के अंदर। ठीक है, तो मेरे हिसाब से भी तुम्हें समझ में आ गया होगा। अगर इसका ओवरऑल एसेंस निकाला जाए, फूड फॉर वर्क, खाने के लिए काम करना, बहुत ही सिंपल सा इसका ट्रांसलेशन। एंड स्कीम लॉन्च की गई 2004 में, 150 डिस्ट्रिक्ट्स को हाईलाइट किया गया जिसमें जो पुअरेस्ट कम्युनिटी थी उनको minimum wages and food, food grains provide किया जाता था सरकार के through. That's quite nutshell, आपका पूरा का पूरा, आप कह सकते हो ना कि इसका डिस्क्रिप्शन मैंने दे दिया। ठीक है, अगर हम अंत्योदय योजना के बारे में बात करें भैया, बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से एक बार सुन लेना इसको। नाम से कई चीजें पता चल जाती हैं। अंत्योदय योजना अगर आप हिंदी के अंदर सही हैं तो आपको पता चलेगा कि हमारे यहाँ पर जो कम्युनिटीज हैं जो बिल्कुल भी अफोर्ड नहीं कर सकती, उन लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट राशनिंग दी जाती है। इसको लॉन्च किया गया था सन 2000 के अंदर। इस स्कीम के अंदर 1 करोड़ जो भी पुअरेस्ट कम्युनिटी थी बीपीएल के अंदर, उनको जो भी जो पीडीएस सिस्टम था उस तक आइडेंटिफाई करके उनको फ्री ऑफ कॉस्ट या बहुत ही नॉमिनल रेट्स पे, मतलब इतनी नॉमिनल कि हर कोई अचीव कर सकता है। जैसे अगर आप फोकस करेंगे 3 रुपए में राइस, 2 रुपए के अंदर आपको वीट दे रहे हैं। इसके अलावा 25 से लेकर 30-35 केजी तक आपको, अ, ये क्वांटिटी बढ़ा दी गई थी कि इतना आप एक बार में ले सकते हो। और किसी भी फैमिली के लिए 2 रुपए किलो के हिसाब से अनाज लेना, 3 रुपए किलो के हिसाब से राइस लेना, और चाय पत्ती, चाय पत्ती भी लगभग 30 से 40 रुपए किलो के हिसाब से मिल जाना, और भी बहुत सारी चीजें, केरोसिन ऑयल नॉमिनल रेट्स पर, ठीक है, इन सभी के थ्रू कोशिश की गई थी कि इन सभी लोगों को जो भी अफेक्टेड है, बैडली अफेक्टेड है, बिलो पॉवर्टी लाइन रह रहे हैं, और कई बार तो ऐसा भी होता था एक्स्ट्रा भी दे देते थे, कोशिश की जा रही थी सभी लोगों तक ऐसा ये सारी चीज़ें मिल जाए। और यहाँ पर सन 2000 के अंदर इसकी क्वांटिटी बढ़ा दी गई। और सुनो, इस स्कीम के अंदर और भी कई सारी चीज़ें एड ऑन कर दी गई थी। यहाँ देखो, the scheme has been further expanded twice by the adding 50 lakh BPL families in the June 2003 August zero four तक, ठीक है, ट्वेंटी अगस्त 2004 अगस्त तक, 2004 तक ये जो इंक्रीमेंट किया गया था उसके कारण से मतलब बहुत सारी फैमिलीज थी, they were having the benefits. Approximately 2 crore families got benefit by such scheme. इसके अंदर नॉमिनल रेट्स पर ये सारे food grains and such things provide किए जा रहे थे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के थ्रू, ठीक है। ये भी समझ में आ गया होगा। दिस वाज द ग्राफ कि किस तरह से जो सेंट्रल फूड ग्रेन्स था, specially wheat and rice stock and minimum buffer जो स्टॉक किया जा रहा था वो। देखो इसको थोड़ा ग्राफ को समझने की कोशिश करो, हालांकि थोड़ा सा कट हो गया है। यहां पर देखो एक्चुअल ये स्टॉक है, जितना आप यहाँ पे अचीव कर रहे हैं, जितना आप प्रोड्यूस कर रहे हैं, अगर आप यहाँ देखेंगे तो यहाँ पर ये मिलियन टन में इनका प्रोडक्शन है। इतनी तारीख को इतना मिलियन टन था, इतना इतना मिलियन टन था, इतना इतना था, और हमने स्टॉक कितना किया, हमने स्टॉक किया बफर स्टॉक इतना, टोटल प्रोडक्शन में से इतना हमने स्टॉक किया था, टोटल प्रोडक्शन में से इतना हमने स्टॉक किया था, टोटल प्रोडक्शन में इतना और टोटल प्रोडक्शन में सॉरी इतना, ठीक है। इस बफर स्टॉक को करने का फायदा क्या था, that people of the India और particular that community having an opportunity कि ठीक है हमें भैया कुछ नहीं होगा, सरकार हमारे साथ है, हमारे लिए फूड ग्रेन्स वो स्टॉक करके रख रही है, जिसका बेनिफिट हमें मिलेगा जब भी हम चाहेंगे या जब भी कुछ भी ऐसी थोड़ी सी सिचुएशंस हमारे सामने आएगी।